हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका टीम सर में बात करने वाले हूँ अपना जो आज के लिए मुकाबला रहेगा किस किस का, साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी का। एक तरफ है यहाँ से सनराइजर्स ईस्टर्न केप और एक तरफ है एम आई केप टाउन, जिन्होंने पिछले मैच में जो बढ़िया बैटिंग की है और जो ही बढ़िया बॉलिंग भी की, क्योंकि इन्होंने जोबर्ग को हराया। अब आज के लिए क्या प्रेडिक्शन रह सकते हैं क्या नहीं, और पहली बार यहाँ से एम आई केप टाउन इस सीज़न अपने होम ग्राउंड पर खेलने वाली है, तो ज़रा उसकी भी करेंगे बात। तो वीडियो को आखिर तक देखना एंड साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है फटाफट से वो भी कर लो, और साथ साथ आप बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना ताकि आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोस है वो बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। एंड एक और चीज़ है वो क्या है कि Telegram Channel भी आप ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है, तो वो भी जाके ज्वाइन कर लो, क्योंकि काफ़ी सारी जो अपडेट्स है, टीम्स है, न्यूज़ है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो वहाँ पर आती है और आपको मिस नहीं करनी चाहिए। बाकी आते हैं ज़रा अपने मैच के ऊपर। देखो नौ बजे रहेगी इस मैच की हेडलाइन, न्यूलैंड्स केप टाउन में होगा, मतलब कि इस बार एम आई का ये होम ग्राउंड है। आगे बढ़ते हैं ज़रा, तो भाई छियालीस मैचेस ग्राउंड पर हो चुके हैं, चौबीस जीते बैटिंग फर्स्ट ने, इक्कीस जीते बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने। वन फोर्टी नाइन का यहाँ पर जो है आपको एवरेज स्कोर देखने को मिल जाता है और बहुत बार नहीं बनता है ये, थोड़ा सा मैं बोल सकता हूँ उन्होंने एवरेज ये यहाँ पर एक सौ साठ एक सौ सत्तर बन जाता है ना, तो वो एक डिफेंडिंग टोटल माना जाता है कि उसको आप डिफेंड कर सकते हो। क्योंकि अगर आप देखो छियालीस में से सिर्फ एक बार ऐसा हुआ है जब यहाँ स्कोर जो है वो वन नाइन्टी से ऊपर गया हो, वरना यहाँ पर जाता नहीं है। वन एटी भी बन गया है, वन एटी फाइव भी बोल के चलो कि बन चुका है, वन सेवेंटी, वन एटी बनते रहते हैं। देखो हम वन एटी टू बना था, बट बात वही है कि वन नाइन्टी क्रॉस नहीं हो पाया, वह बहुत ही कम हुआ है, सिर्फ एक ही बार। बाकी अगर हम पिछले सीज़न की बात करें, क्योंकि उसके बाद में सिर्फ यहाँ पर वुमेंस के मैचेस हुए, ना यहाँ पर टी ट्वेंटी कोई मैचेस हुआ, ना डोमेस्टिक, ना फ्रेंचाइजी, कोई कुछ नहीं हुआ है, सिर्फ वुमेंस के मैचेस हुए थे। उनके लिए एक अलग ही चीज़ रखी जाती है पिच वगैरह का, तो उनके लिए टेंशन नहीं। देखो अब यहाँ से तेईस जनवरी को मैच हुआ पिछले साल, तो प्रिटोरिया ने वन एटी टू बने, एम आई को एक सौ तीस पर ऑल आउट कर दिया। फोर्टीन ऑफ जैन को मैच हुआ था, जोबर्ग को इन्होंने एक सौ पाँच पर रोका है, एम आई ने सोलह ओवर में जाके एक सौ सात का टारगेट जो वो चेज़ किया था। अठारह जनवरी को मैच हुआ, एम आई ने वन सेवेंटी वन बनाए, यहाँ से सनराइजर ईस्टर्न केप ही थी सामने और उन्होंने भाई चेज़ कर दिया था नाइनटीन पॉइंट थ्री ओवर में। मार्को एंसन ने यहाँ से, मेरे को याद है मार्को एंसन ने ये मुकाबला हरा दिया था एम आई केप टाउन को अकेले दम पे, वो बंदा खींच के ले गया भाई एम आई के मुंह से मैच को। बाकी थर्टीन ऑफ जनवरी को मैच हुआ था और यहाँ से केप टाउन ही थी जिन्होंने वन फिफ्टी टू बनाए और डरबन सुपर जायंट्स ने वन फिफ्टी फोर सोलह ओवर में चेज कर दिया था। बाकी स्पिनर्स के विकेट की बात करोगे, ऑन एन एवरेज पाँच से छः विकेट यहाँ पर आ जाते हैं, चार से पाँच विकेट मानकर चलो कि स्पिनर के आते हैं इस ग्राउंड पर, ठीक है। उसके अलावा ज़्यादा कुछ नहीं होता, पेसर्स भाई अपना एज यूजुअल रहते हैं। आज के लिए अगर स्कोर की उम्मीद करो तो वन सिक्सटी, वन सिक्सटी फाइव के आसपास बन सकता है।
टोटल विकेट्स की बात करें तो पेस सॉरी उल्टा लिख दिया शायद मैंने। आ, पेसर्स के विकेट है भाई थर्टी सेवन और स्पिनर्स के विकेट आपको यहाँ से कुल मिलाकर एटीन देखने को मिलते हैं। इसमें स्पिनर के पहली इनिंग में विकेट ज़्यादा है और सेकंड इनिंग में विकेट उतने नहीं रहते हैं। पेसर्स की बात करूँ पहली इनिंग में अट्ठारह, सेकंड इनिंग में उन्नीस विकेट आते हैं अपना नेक्स्ट निकल कर प्लेइंग इलेवन के ऊपर कि आज के लिए जो है क्या भाई आपको प्लेइंग इलेवन देखने को मिलती है। ठीक है, अब जरा देखो प्लेइंग इलेवन की बात करें तो एडम रोसिंगटन, जॉर्डन हरमन, उसके बाद में एक तो सनराइजर्स ने ना पिछले मैच में ऐसी प्लेइंग इलेवन अनाउंस की जिसकी एक्सपेक्टेशन थी नहीं किसी को भी। इन्होंने के बाकी किसी मेन प्लेयर को खिलाया नहीं, इन्होंने टोन टॉम एबल को जो है तीन पर रखा, एडन मार्करम को चार पर, स्टब्स को पाँच पर, मार्को एंसन छः, स्वेन पोल को सात पर बैटिंग दी। बाकी में डोसन थे, हार्मर थे, बार्टमैन और यहाँ से डैनियल वोरेल। देखो इतनी एक्सपेक्टेशन तो थी मेरे को, Baartman, Worrell, Swanepoel, Marco Jansen, Stubbs, Markram, Jordan और रोसिंगटन रहेंगे। टॉम एबल हुआ, डोसन हुआ, हार्मर हुआ, इनको खिलाया तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं वो प्लेइंग इलेवन हालांकि बैठी अच्छी, बट पिछला मैच सनराइजर जीत नहीं पाई, मैच हार गई, ये वो ज़्यादा एक चीज़ रही। बाकी इधर से आज के लिए देखो कौन से प्लेयर्स बनते हैं। एडम रोसिंगटन भाई वही आपको पता है, रोसिंगटन का हिट और मैच टाइप खिलाड़ी बनता है। हरमन ओपनिंग करते हुए थोड़ा सा रिलायबल बैटर है, मतलब थोड़ा भरोसा दिखा सकते हो। पहले मैच में नहीं चला, तीन ही बनाए, बट हाँ अगर आप बैटिंग इसकी देखोगे तो आपको ठीक ठाक स्कोर जो है देखने को मिल जाता है। हरमन का ऐसा या तो भाई दस से नीचे चले जाओ, बहुत एक्सपेक्टेशन ही मत रखो, शुरू में ही उम्मीद तोड़ दो, या फिर ऐसी बैटिंग करेगा कि वो पचास से लगाता है। बाकी Tom Abell, recent form Tom Abell का अच्छा चल रहा है टी ट्वेंटीज़ में। बाकी एडन मार्करम है, उनतीस इन्होंने बनाए थे, बॉलिंग नहीं कराई थी, ये एक चीज़ ज़रूर ध्यान में रखना, आज के लिए करा सकता है। पिछले बार भी जब मार्करम बॉलिंग करा रहा था तो भाई गजब के विकेट निकाले थे इन्होंने एमआई केप टाउन के अगेंस्ट में। उसके बाद में ट्रिस्टन स्टब्स है, 55 इनकी तरफ से आए थे, और बाकी पाँच पर है स्टब्स, तो भाई बिल्कुल यहाँ से लेने लायक चॉइस बनता है। अगर छठे पर आ जाता है तो मैं बोलूँगा थोड़ा फ़र्क पड़ता है कि शायद नहीं लेना चाहिए, बट पाँच पर है, पाँच तक नॉर्मली बैटिंग आ जाती है और इस पिच पर तो आ जाती है, और कहीं आए ना आए, बट इस पिच पर तो पाँचवें नंबर तक बैटिंग आती है और पाँचवें वाले को बैटिंग पूरी भी मिलती है। उसके बाद में मार्को एंसन है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा। उसके बाद में स्वेन पोल सिर्फ एक ही ओवर डलवाया क्योंकि उस एक ओवर में अट्ठारह रन खा लिए थे स्वेन पोल ने। बाकी बॉलर उतना कुछ खास भी नहीं है, आ, देखोगे तो विकेट लेस ही है ज़्यादातर। बाकी तीन मैच ऐसे हैं जिसमें एक एक विकेट निकाला है तो बनता भी है। बाकी हाँ ये थोड़ा सा रहा कि भाई छठे सातवें नंबर पर मार्को एंसन के जस्ट बाद में बैटिंग आ गई तो वो हो सकता है कि भाई बैटिंग वगैरह से कुछ पॉइंट्स दे जाए, बट स्मॉल लीग के लिए स्टिल अपनी चॉइस नहीं बनता है। ग्रैंड लीग में ही ठीक है, ग्रैंड लीग में किसी एक दो टीम में ज़रूर रख के चलना। उसके बाद में यहाँ से लियम डोसन है, आई थिंक आज के लिए क्या होगा, डोसन आपको ऊपर बैटिंग करता हुआ दिख जाएगा स्वेन पॉल से। बाकी विकेट लेस रहा था। साइमन हार्मर से मेरे को ज़्यादा उम्मीद है, वैसे भी नहीं रहती है। अगर आप विकेट्स देखोगे हार्मर के या तो एक विकेट है या विकेट लेस है। हार्मर की पहले बॉलिंग अच्छी होती थी two thousand sixteen, seventeen, eighteen वाले टाइम में, बट अभी तो ना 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 कुछ ज़्यादा खास नहीं दिखता है। उसके बाद में ओटनाइल बार्टमैन है, विकेट भाई अच्छे निकालता है। पिछले मैच में देखो विकेट लेस रहा तो बहुत लोग इग्नोर करने वाले हैं, बट बार्टमैन ऐसा बॉलर है जो दो से तीन विकेट भी निकाल सकता है। पिछले सीजन बहुत बार निकाली थी। ये जो आप स्कोर इसका जो परफॉर्मेंस देख रहे हो ना, ये पिछले सीजन का ही देख रहे हो। अब तुम ही देखो कितनी बार इसके दो दो विकेट्स है।
ठीक है, ऑलमोस्ट हर मैच में, सिर्फ एक ही मैच को छोड़ के। तो बार्टमैन अच्छा बॉलर है, बहुत लोगों का ध्यान नहीं है, बट हाँ अगर थोड़ा रिस्क लेना है, थोड़ा अलग हटके जाना है तो बार्टमैन रख लो। सेफ जाने के लिए तो भाई मुंबई के बॉलर्स है आज के लिए, सॉरी मुंबई क्यों बोल रहा हूँ मैं, केप टाउन के बॉलर्स है आज के लिए। अब उन्होंने एम आई आगे लगा दिया ना तो मुंबई निकलता है मुझसे, बट हाँ केप टाउन वाले बॉलर्स हैं अपने पास में सेफ चॉइस के लिए। उसके बाद में डैनियल वोरल अच्छा बॉलर है, ऑस्ट्रेलियन पेसर, दो विकेट निकाले एंड बॉलर भी बढ़िया है, तो भाई रखना ज़रूर टीम में, इंपॉर्टेंट बनता है सनराइजर्स के तरफ से एक सेफ वही तो बॉलर बनता है अपने लिए। अब नई बॉल के साथ में कौन डालेगा, डेथ में कौन डालेगा, वो ज़रा आगे बात करेंगे। उसके बाद में इनके अगर मैं बेंच प्लेयर की बात करूँ, सलेका है, बाउमा है, गेकमैन देखने को मिलता है, एरवी है। पिछली बार ना एरवी ने दोनों बार रन्स बनाए थे, एक बार तो अच्छे बनाए थे, एक बार थोड़े कम ही थे, बट हाँ बाकी बैट्समैन से कंपेयर करूँ तो ठीक ठाक रन्स थे एरवी के, उन्नीस बीस के तकरीबन थे, बाकी उन्होंने उतने भी नहीं बनाए थे। आ, तो एरवी पिछले साल दोनों मैच में चला था अगेंस्ट एम आई। बाकी सलेका खिलाया नहीं, अगर खेलता है तो जेल में कर लेना भाई ट्राई, दो तीन मैच ऐसे ही हैं सलेका के। बाउमा नहीं बाहर बैठा, गेकमैन भी बाहर बैठा, वैसे हो सकता है बाउमा को आज के लिए खिला लिया जाए क्योंकि जॉर्डन हरमन फ्लॉप हो गया पहले मैच में। उसके बाद में साइमलेन है, मलन है और उसका बाद पैट्रिक क्रूगर, ये भी अच्छा बैटर है। अगर आप इसका ओडीडी का परफॉर्मेंस देखोगे, मतलब ओडीआई मैचेस का, तो आपको बड़ी सेंचुरी देखने को मिलती है। ओवर ज़्यादा नहीं कराएं तो ओवर से एक्सपेक्टेशन मत रखना। ये है सनराइजर्स की तरफ से जो पूरी एक प्लेइंग इलेवन देखने को मिलती है। तो उसके बाद आ जाते हैं देखो अपनी भाई जो आज के लिए एम आई केप टाउन की तरफ से प्लेइंग इलेवन आपको देखने को मिलेगी। और अचंभित मत होना अगर मैंने यहाँ से भाई जैकेट चेंज कर ली है, थोड़ा सा अनकंफर्टेबल हो रहा था यार वीडियो बनाने में, नहीं तो अपने ट्रेडिशनल वीडियो वाली जैकेट पे आ गया मैं वापस। देखो रासी वांडे डसन रिकल्टन पिछले मैच में बहुत बढ़िया बैटिंग की थी दोनों ने, 104 बनाए रिकल्टन डसन ने और 98 बनाए यहाँ से रिकल्टन ने। अब रिकल्टन बहुत कम होता है जब इतना कंसिस्टेंट खेल जाए। बाकी हाँ विकेट कीपर में देखो आज भी सबसे सेफ चॉइस, इकलौती चॉइस जिसको अब हम रखने वाले हैं, इनकेस अगर ये फ्लॉप भी होता तो भी आज के लिए यही रखना पड़ता, तो भाई यही ऑप्शन बनता है अपने लिए। बाकी डसन ले सकते हो, सी वी सी के लिए मैं उतना ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा, बट स्टिल रख लेना टीम में। उसके बाद में डेवाल्ड ब्रेविस है, टी ट्वेंटीज़ में ज़्यादा बल्ला चल नहीं रहा है, ये कुछ एक दो स्कोर आए थे बीच में, बट उसके बाद में भी पिछले जो चार मैचेस है टी ट्वेंटीज़ के ज़्यादा अच्छे नहीं रहे डेवाल्ड ब्रेविस के। लियम लिविंगस्टन बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहा है तो ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट बनता है। कायरन पोलार्ड के नो नोट आउट, और उसके बाद में यहाँ से सैम करन है, बैटिंग बॉलिंग दोनों आएगी सैम करन की, और स्पेशली बॉलिंग तो भाई बिल्कुल अच्छा बनता है यहाँ से। लास्ट टाइम भी बढ़िया करके गया था अगेंस्ट सनराइजर। उसके बाद में एस्टन ह्यूजन की बैटिंग नीचे कर दी, पिछले मैच में बैटिंग करने आपको ऊपर दिखा था, तो उतना अच्छा पिक अपने लिए बनता नहीं है स्मॉल लीग के लिए। बाकी यहाँ से ब्यूरन हेंड्रिक्स विकेट निकाला, उससे पहले भी विकेट था। लिंडे की बात करें, देखो लास्ट मैच में बोला था ना अगर लिंडे खेले तो रख लेना, और दो विकेट निकाले। अब आज के लिए भी है, इंपॉर्टेंट तो बनता है आपके लिए। उसके बाद में ओली स्टोन है जिसकी बॉलिंग बढ़िया अभी देखने को मिल रही है। कगीसो रबाडा विकेट भाई बिल्कुल लेके आपको दे सकता है यहाँ से कगिसो रबाडा, एंड इम्पोर्टेंट बनता ही बनता है। ये है कुछ प्लेइंग इलेवन जो कि रहती है एम आई केप टाउन की तरफ से। सीधा अगर देखा जाए तो इधर से कुछ जो अपने मस्ट पिक या इंपॉर्टेंट बनते हैं, डसन हो गया, रिकल्टन हो गया, उसके बाद में लिविंगस्टन है, सैम करन है। बॉलिंग सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन में जॉर्ज लिंडे बनता है। बॉलिंग सेक्शन से हेंड्रिक, स्टोन, रबाडा तीनों इंपॉर्टेंट है, बट तीनों को नहीं रख पाएंगे कैसे भी करके आप टीम में। हाँ, अल्ट्रा रिस्क लो किसी बड़े प्लेयर को छोड़ के तो बात अलग है, अदरवाइज अगर नॉर्मली आप बैलेंस टीम बनाओगे तो हेंड्रिक, स्टोन, रबाडा तीनों को रखना यहाँ से बहुत मुश्किल होने वाला है और तीनों शायद उतना अच्छा परफॉर्म ना करके थे। एक के ऊपर तो आपको रिस्क लेना पड़ेगा, जिसमें मैं पर्सनली यहाँ से ब्यूरन हेंड्रिक्स या ओली स्टोन में से किसी एक के ऊपर रिस्क लेने वाला हूँ। Rabada I think must pick रहता है इधर से। उसके बाद में अगर हम बेंच की बात करें, डुआन येंसन भी इनके पास में एक अच्छा पेसर, बट अभी तो भाई तीनों वो अच्छा कर रहे हैं तो इसको बाहर ही बैठाएंगे। ग्रांट रोलेप्सन का भी अभी के लिए तो बाहर बैठना कंफर्म ही एक तरीके से। इन केस अगर खेले तो आपके लिए एक विकेट कीपर सेक्शन में ऑप्शन खुल जाता है फिर, ठीक है, आ, क्या बोलते हैं, रिकल्टन के साथ में लेने का। बाकी यहाँ से टॉम बेंटन है, क्रिस बेंजामिन है, अब बेंजामिन को खिला सकते हैं वैसे एस्टन ह्यूजन की जगह पर। उसके बाद में थॉमस केबर पहले मैच खेला था, एक ही ओवर डाला। उसके बाद में नुवान थुसारा है नहीं, और इनके पास में हीडन रहता है जिसके नाम विकेट उतने ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलते। एक बार है ये दो विकेट। बाकी आते हैं ज़रा ओवर कौन कितने डालते हैं यहाँ से। देखो ओवर्स की अगर हम बात करें तो पिछले मैच में देखो यहाँ से हुआ क्या था, नई बॉल के साथ में जॉर्ज लिंडे एज यूजुअल देखने को मिलेगा आपको। मोस्टली मैचेस में ऐसा ही होने वाला है कि जॉर्ज लिंडे और ब्यूरन हेंड्रिक्स आपको नई बॉल के साथ में डालते हुए दिखेंगे। बाकी रबाडा ने पिछले मैच में दो ही ओवर डाले, एक विकेट निकाला था। उसके बाद में लिविंगस्टन, ओली स्टोन और यहाँ से सैम करन देखने को मिले थे। नई बॉल के साथ में लिंडे और हेंड्रिक्स डालते हैं। वहीं जो डेथ ओवर्स रहेंगे उसमें आपको एक तरफ से कगिसो रबाडा देखने को मिल सकते हैं, दूसरी तरफ से ओली स्टोन या फिर ब्यूरन हेंड्रिक्स में से कोई एक डालता हुआ दिखेगा। पिछले मैच में उसे ओवर पूरे हुए नहीं थे, तकरीबन सत्तारह सत्रह या सोलह ओवर में जो ये टीम है जोबर्ग थी वो ऑल आउट हो गई थी। उसके बाद में अगर मैं नेक्स्ट बात करूँ इधर से तो डैनियल वोरेल और मार्को एंसन आपको नई बॉल के साथ में बॉलिंग करते हुए दिखने वाले हैं। बाकी तो भाई यहाँ से हार्मर है और लियम डॉसन है, बार्टमैन है, स्वेन पोएल है। अब देखो इवन बार्टमैन थोड़ा महंगा साबित होता है, आज के लिए भी हो सकता है, मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा कि भाई ये इकोनॉमिकल बॉलर है ऐसा कुछ है, रन खाता ही है बट विकेट भी निकालता है, वो वाली बात रहती है बार्टमैन के लिए। बाकी इधर से डैनियल वोरेल नई बॉल के साथ में डालेगा। इन केस अगर आप जीएल में डैनियल वोरेल को सीवीसी बना रहे हो तो मेक श्योर आप डसन हुआ, रिकल्टन हुआ, इनको आप ड्रॉप कर सकते हो। हाँ, शुरुआती और मार्को एंसन, डैनियल वोरेल डालने वाला है। डेथ बॉलिंग आपको यहाँ से एक तरफ से बार्टमैन, एक तरफ से मार, मार्को एंसन देखने को मिल सकता है, ठीक है, डेथ बॉलिंग में। उसके बाद में अगर हम बात करें वेन्यू की तो पाँच मैचेस खेले थे पिछले साल एमआई की टीम ने, जिसमें से उन्होंने दो जीते थे, तीन हारे थे। और यहाँ से जो सनराइजर्स की टीम है उन्होंने एक जीता था, इनके अगेंस्ट में ही जीते थे। और उसके अलावा आते हैं ज़रा अपने वेन्यू लीडर्स के ऊपर। डसन के नाम वैसे इस ग्राउंड पर सबसे ज़्यादा रन है, अठारह इनिंग में पाँच सौ पंद्रह रन, एवरेज भी थर्टी नाइन का है। उसके बाद में कैरन पोलार्ड नौ मैच में टू फिफ्टी सेवन, 85 का एवरेज है, अब ज़्यादा बिलीव मत करना वो 85 वाले एवरेज पे। आ, उसके बाद में जॉर्ज लिंडे 18 मैच में 240 रन है इनके नाम। रिकल्टन 9 मैच में 217 सिर्फ। उसके बाद में बाउमा के नाम 7 मैच में 180। डेवाल्ड ब्रूइस ने इस ग्राउंड पर बैटिंग अच्छी की है, 41 का एवरेज है, 5 मैच में 164 इनके नाम रन है। और डेविड मलन ने भी बैटिंग अच्छी की है, तीन मै-, सॉरी तीन नहीं सात मैच में 164 रन है इनके नाम। तो भाई ये रहते हैं अभी के लिए जो हमारे वेन्यू लीडर्स है। स्पेशली डेवाल्ड ब्रूइस आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक हो सकता है बैटिंग सेक्शन में से। उसके अलावा बाकी तो सब सेफ है, डसन हुआ, रिकल्टन हुआ, लिंडे हुआ, ये सब सेफ बनते हैं। उसके बाद में आते हैं अपना वेन्यू लीडर बॉलिंग सेक्शन, तो चार ही प्लेयर निकल कर आते हैं, जिसमें एक तो है ब्यूरन हेंड्रिक्स, भाई 15 मैच में 26 विकेट निकाल रखे हैं इसने। तो आई थिंक कि अभी जो ओले स्टोन वर्सेस ब्यूरन हेंड्रिक्स वाला एक था कि भाई किसको रखना चाहिए, तो आई थिंक ब्यूरन हेंड्रिक्स ज़्यादा बेटर पिक बनते हैं। उसके बाद में लिंडा है 24 मैच में 25 विकेट, रबाडा के 13 मैच में 14 विकेट्स है, कायरन पोलार्ड ने 7 मैच में पंद्रह बारह विकेट निकाल रखे हैं। बट बात यह है कि बॉलिंग नहीं करेगा आज के लिए, तो उतना <laughs> कुछ मत करना कि कहीं सी वी सी बनाने बैठ जाओ कि भाई पोलार्ड के नाम है सबसे ज़्यादा विकेट, तो 7 मैच में 12 स्ट्राइक रेट तो पोलार्ड का है बॉलिंग से सबसे बढ़िया, बाकी तो किसी का नहीं है। बट बॉलिंग नहीं करेगा, पोलार्ड को विकेट ज़रूर मिले हुए हैं इस ग्राउंड पर। हाँ ये है अगर की तो विकेट ले जाएगा, है ना, वैसा वाला है। आ, बाकी दो मैचेस हुए अब तक, दोनों जीते हैं सनराइजर्स की टीम ने, पिछले साल केप टाउन नहीं जीत पाई थी। और उन दोनों ही मैचेस का स्कोर कार्ड आप देख सकते हो। एक हुआ था यहाँ से एटीन ऑफ जैन को, लगातार ही हुए थे इनके जो मैचेस थे। एटीन ऑफ जैन को हुआ, एम आई ने 171 बनाए, सनराइजर्स ने 172 बनाकर टारगेट चेज कर लिया। सिर्फ एक प्लेयर था जो यहाँ से एम आई को हरा गया था, वो था मार्को एंसन। भाई साहब 27 बॉल में 66 रन बना दिए थे यहाँ से। बार्टमैन ने 2 विकेट लिए 3 ओवर में और मार्करम ने 1 विकेट लिया था 3 ओवर में, छब्बीस रन देकर। ट्रिस्टन स्टब्स के भी 28 आए थे। वहीं पर रिकल्टन ने 46 बनाए थे एमआई की तरफ से, रोलेफसन के 56 थे, रबाडा के 3 विकेट, सैम करन का 1 विकेट था। और वहीं पर अगर हम दूसरी तरफ बात करें, 16 जनवरी को भी इनका पहला मैच जो हुआ था वो 16 को हुआ था। एमआई ने 158 बनाए, जो सनराइजर्स थे उन्होंने वापस चेज कर दिया। एमआई की तरफ से इकलौता खिलाड़ी जॉर्ज लिंडे 28 बॉल में 63 रन बनाकर गया था। तो मैं दोनों मैचेस में आप एक चीज़ ये देखो, कोई ना कोई ऐसा प्लेयर तो निकल कर आता है जो भाई 25-30 बॉल में 50-60 रन बना के जा रहा है। बाकी डसन था 29 बनाए थे, सैम करन के नाम 2 विकेट, एरवी देखोगे 41 थे, एरवी के इवन इस मैच में भी 19 रन थे, वो मैंने लिखे नहीं है, मैंने सिर्फ 20 रन से ऊपर वाले प्लेयर लिखे, तो यहाँ से 19 रन एरवी के इस मैच में भी थे, 41 इसमें थे, मार्करम के 50 है, स्टब्स के 30, मार्करम ने 2 ओवर में 2 विकेट निकाले, बार्टमैन के देखो वापस 3 विकेट्स है और मार्को एंसन के 1। तो बार्टमैन लेने का रीज़न तो आपके पास में एक ये भी है कि भाई 2 मैचेस में बार्टमैन ने अगेंस्ट अगेंस्ट एम आई, पता नहीं मुंबई कब तक आएगा, मुँह से निकलता रहेगा, 2 मैच में 5 विकेट निकाले हुए हैं यहाँ से, ठीक है, बार्टमैन ने। बाकी आते हैं ज़रा अपने प्लेयर बैटल के ऊपर, तो रोसिंगटन अगेंस्ट सैम करन 2 बार आउट हो चुका है, वापस से ये चीज़ आपको होती हुई दिख सकती है। वैसे डेविड मलन अगेंस्ट लिविंगस्टन यहाँ से 2 बार आउट हो चुका है, 20 बॉल में 22 रन बनाकर। वहीं पर ग्रांट रोलेफसन है जो बैटमैन के अगेंस्ट में 4 बॉल में 2 बार आउट हुआ है, जो बाकी की 2 बॉल बची उसमें 1 रन बनाया था। बाकी Tom Banton against Liam Dawson 2 बार विकेट गंवा चुका है, 14 बॉल में 23 रन बनाकर। टीम की बात करें, टीम में अगर आप देखोगे तो भाई यहाँ से मैंने किस किस को रखा है, रिकल्टन मेरे पास में, डसन मेरे पास में, टॉम एबल को रखा है, डेवाल्ड ब्रूस को मैंने यहाँ से पिक नहीं किया। अगर उसको करना हो तो फिर मैं बोलूँगा आपको ऑलराउंडर से या फिर बॉलिंग सेक्शन से किसी एक पर रिस्क लेना पड़ेगा। अभी के लिए डसन है, एबल है, Linde, Livingstone, Markram, Sam Curran, Marco Jansen, Baartman, Rabada, Worrell. और जो लोग सेवन फोर कॉम्बिनेशन बनाते हैं, मतलब कि जहाँ पर आप पांच ऑलराउंडर नहीं पिक कर सकते हो, आपको भाई चार ही रखने पड़ेंगे, तो उस केस में आप किसको मिस कर सकते हो, ठीक है। उस केस में जहाँ तक मेरे को लगता है अगर रिस्क लेने की बात है तो फिर आई थिंक इस पिच पर स्पिनर बहुत ज़्यादा भी इफेक्टिव नहीं रहता, तो आई थिंक जॉर्ज लिंडे वो बनता है जिसको ऊपर आप, जिसको आप ड्रॉप कर सकते हो ऑलराउंडर सेक्शन से, यहाँ से फिर आप डेवाल्ड ब्रूस को पिक कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो जाती है अभी के लिए टीम। एंड कैप्टन किया हमने मार्करम को, वाइस कैप्टन किया है, बैटिंग बॉलिंग जो दोनों करेंगे उन्हीं को कैप्टन वाइस कैप्टन किया। अगर थोड़ा सेफ जाना हो, ज़्यादा सेफ जाना हो पिछले मैच के परफॉर्मेंस के बेसिस पर, तो फिर रिकल्टन या डसन में से किसी एक को कैप्टन कर लेना, बट मेरे अकॉर्डिंग मार्करम और लिविंगस्टन ज़्यादा बेटर चॉइस बनते हैं। ये हो जाती है अभी के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो फटाफट से कर लो। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।